जय हिंद दोस्तों, फाइनेंशियल ईयर 21-22 खत्म हो चुका है और फाइनेंशियल ईयर 22-23 है वो शुरू हो चुका है। सबसे पहले तो न्यू फाइनेंशियल ईयर की आप सभी को बधाई और शुभकामनाएँ, और हम आशा करते हैं कि आने वाला साल जो है नया फाइनेंशियल ईयर आपको काफ़ी सारी इनकम दे के जाए और आपको कम से कम है उसके अंदर टैक्स लगे। तो दोस्तों, फाइनेंशियल ईयर की हमारी पहली वीडियो के अंदर हम आपको इस न्यू फाइनेंशियल ईयर से कुछ हुए चेंजेस के बारे में बताएंगे कि ऐसे कौन-कौन से चेंजेस हैं जो 1 अप्रैल 2022 के बाद में एप्लीकेबल हो गए हैं। और देर ना करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Rules applicable for financial year 21-22, जिसे कि असेसमेंट ईयर 22-23 भी हम बोल सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों IncometaxReturn की। अभी आपका फाइनेंशियल ईयर 21-22 है वो ख़त्म हो चुका है, जो कि 1/4/21 से 31/3/22 के बारे में बात करता है और इसे असेसमेंट ईयर 22-23 भी बोलते हैं। 31 मार्च के बाद में बहुत ही जल्द है आपकी जो है आईटीआर स्टार्ट हो जाएगी। IncometaxDepartment ने 1 अप्रैल को ही आईटीआर के जो फॉर्म थे वो इशू कर दिए हैं। पहले ही दिन ऐसा पहली बार हुआ है कि आईटीआर के फॉर्म है जो फर्स्ट डे इशू हो गए हैं। अब इसके बाद में इनकी यूटिलिटी आनी बकाया है, मतलब अभी ऑनलाइन ये शो नहीं हो रहे हैं। आपको काफ़ी सारी चीज़ें हैं, न्यू इंपॉर्टेंट रूल है वो देखने पड़ेंगे, उसके बाद ही आपको अपनी जो है रिटर्न भरनी है। तो दोस्तों आईटीआर का जो सबसे पहला जो रूल है वो है प्री फिल्ड आईटीआर फॉर्म। जैसे कि आपको पता होगा अभी रिसेंट में ही AIS annual information statement, tax payer information summary, AIS और टीआईएस है इंट्रोड्यूस किया गया था, और इसके साथ में ही 26 एएस जो फॉर्म है वो भी उम्मीद है कि अभी चलता रहेगा जब तक कि ये फुली ऑपरेशन में नहीं आ जाते हैं। तो AIS TIS को देखकर ही आपको रिटर्न भरनी है। जब आप पोर्टल पर रिटर्न भरेंगे तो काफ़ी सारे डाटा आपको प्री फिल्ड वहाँ पे पहले से दिखाई देगा। अगर आपको ऑन रिकॉर्ड सैलरी आ रही है, शेयर मार्केट में कोई ट्रांजैक्शन किया आपने, एफडी का, सेविंग का, आरडी का कोई ब्याज है वो भी वहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। आपने एडवांस टैक्स भरा है, टीडीएस टीसीएस आपका कोई डिडक्ट हुआ है, और एसएफटी की ट्रांजैक्शन हमने बताई थी कि 50 तरह की ट्रांजैक्शन होती है, gst में क्या परचेज की है, क्या सेल की है, वो सारी की सारी डेटा दोस्तों आपको वहाँ पे शो कर जाएगा आईटीआर में। तो आपको उनको ध्यान में रखकर ही अपनी Incometax की रिटर्न है वो भरनी है। इसके बाद में penalty for PAN Aadhaar non linkage, अगर आपने पैन आधार को लिंक नहीं किया है तो मेरे हिसाब से IncometaxDepartment ने 7-8 बार ये डेट बढ़ाई है, लेकिन 31 मार्च 2000 जो 22 आपका गया है इसके बाद में इन्होंने ये डेट नहीं बढ़ाई है, ये डेट है जो निकल चुकी है। अब आप अपना पैन को आधार से लिंक करेंगे तो सेक्शन 234H बोलता है कि आपको इसकी जो है लेट फीस देनी पड़ेगी। लेट फीस कितनी देनी पड़ेगी दोस्तों, पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये। जो पहले 3 मंथ है दोस्तों आपके, अप्रैल मई और जून, अप्रैल मई जून तक अगर आप इसको लिंक कराएंगे तो आपको पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। ये कैसे देने पड़ेंगे, कैसा चालान भरा जाएगा अगर किसी भाई का अभी तक नहीं लिंक हुआ है, वो भी हम अभी तक पोर्टल में स्टार्ट नहीं हुआ है, वो भी बहुत जल्द इसके ऊपर वीडियो डाल देंगे। अगर आप अप्रैल मई जून के बाद में 1 जुलाई से अगर आप जो है अपना पैन आधार से लिंक करेंगे 2022, तब आपको एक हज़ार रुपये की लेट फीस देनी पड़ेगी।
इसके बाद में दोस्तों अगर आप अपने पैन आधार को इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक अगर आप लिंक नहीं करते हैं तब आपका जो पैन कार्ड है वो इनवैलिड हो जाएगा, जो उसकी जो वैलिडिटी है वो समाप्त हो जाएगी, तो आपको काफ़ी सारी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद में तीसरा जो चेंजेस है वो है tax on P F interest. P F का मतलब दोस्तों प्रोविडेंट फंड होता है। ये रूल पिछले साल आ गया था बजट में, लेकिन लागू इस साल से होगा। तो एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है, ऐसा कोई व्यक्ति जो सैलरी एम्प्लॉयड है, सैलरी पर काम करता है और वो अपने जो हिस्से का जो कंट्रीब्यूट करते हैं, तो पहले क्या होता था दोस्तों, इसका कंट्रीब्यूशन पर जो ब्याज होता था सारा का सारा टैक्स फ्री होता था। अब उन्होंने एक लिमिट डिफाइन कर दी है, अगर आप ढाई लाख से ऊपर कोई भी कंट्रीब्यूशन करेंगे, अगर आपने तीन लाख रुपए का कंट्रीब्यूशन किया है तो जो एक्स्ट्रा पचास हज़ार रुपये जो आपने कंट्रीब्यूट किया है उसका ऊपर जो कमाई होगी ब्याज की वो आपकी इनकम में जुड़ जाएगा। मतलब एक चार इक्कीस से जो आपको जो भी आपने इन्वेस्टमेंट की है उसका जो इंटरेस्ट कमाया है, फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस का जो भी इंटरेस्ट है, ढाई लाख से ज़्यादा का जो अमाउंट है वो आपकी इनकम में जुड़ जाएगा, उसका इंटरेस्ट दोस्तों, और वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स जो है उसके हिसाब से वो टैक्सेबल हो जाएगा और आपको टैक्स स्लैब के हिसाब से उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपकी इनकम दस लाख से ऊपर है और आप ओल्ड टैक्स स्लैब में हैं तो आपको उस ब्याज के ऊपर तीस परसेंट टैक्स है वो देना पड़ जाएगा। इसके बाद में specified senior citizen exempt from ITR filing, ये भी एक सीनियर सिटीजन होते हैं दोस्तों जो कि साठ साल से लेकर के अस्सी साल तक होते हैं। एक होते हैं सुपर सीनियर सिटीजन जो कि अस्सी साल से ज़्यादा होते हैं। इन दोनों के अलावा एक और तीसरी कैटेगरी इन्होंने बना दी स्पेसिफाइड सीनियर सिटीजन जो कि 75 ईयर या उससे ज़्यादा के हैं। उन व्यक्ति का अगर एक ही बैंक में अकाउंट है और उसी बैंक में उनकी पेंशन आ रही है और उनको ब्याज मिल रहा है सेविंग का या एफडी का, तो उनको सेक्शन 194 पी कहता है कि IncometaxReturn भरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन IncometaxReturn भरने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आईटीआर एग्जाम्प्ट किया है लेकिन टैक्स से एग्जाम्प्ट नहीं किया है। उनका जो भी टैक्स बनेगा वो बैंक काट लेगा उनका, और IncometaxDepartment और बैंकर का आपस में कोऑर्डिनेशन हो जाएगा। मतलब आपको रिटर्न भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका एक बैंक है और वहीं पे दो ही तरह की इनकम आ रही है तब ये एप्लीकेबल होगा सेक्शन 194 पी। इसके बाद में बिलेटेड आईटीआर टाइम रिड्यूस, जैसे कि हमने पहले भी बात की थी कि पिछले साल कोविड के करके जो आईटीआर जो है दोस्तों नॉर्मली क्या होता है आपका अप्रैल मई जून जुलाई, इकतीस जुलाई लास्ट डेट होती है, ये नॉर्मली बढ़ करके अगस्त हो जाती है, सितंबर हो जाती है, इससे आगे ये नहीं बढ़ाते हैं। और इसके बाद में जो बिलेटेड रिटर्न है विद लेट फीस वो आप इकतीस दिसंबर तक भर सकते हैं, और मतलब जनवरी फरवरी मार्च में आप किसी भी तरह की कोई रिटर्न नहीं भर सकेंगे। अभी तक का रूल यही है कि आपको जो है बिलेटेड रिटर्न है वो इकतीस सात तक ही भर सकते हैं आप, इकतीस जुलाई, इकतीस दिसंबर, इकतीस बारह तक। उसके बाद में जनवरी फरवरी मार्च में कोई रिटर्न नहीं भरी जाएगी, विद लेट फीस भी नहीं भरी जाएगी, विदाउट लेट फीस भी नहीं भरी जाएगी। तो ये भी आपको ध्यान देना है, आपको टाइम से अपनी रिटर्न है भर लेनी है।
इसके बाद में पिछले फाइनेंशियल ईयर में भी ऑप्शन था और इस साल भी दिया गया है। दो तरह के टैक्स स्लैब आपको यहाँ पे दे दिए हैं, न्यू टैक्स स्लैब और ओल्ड टैक्स स्लैब। आपको अपने हिसाब से चूज़ करना है कि आपको कौन से टैक्स स्लैब में जाना है। इसके ऊपर भी हमने एक वीडियो बनाई थी कि आप कब ओल्ड से न्यू में जा सकते हैं, बार बार ओल्ड से न्यू, न्यू से ओल्ड कब आ सकते हैं, कब नहीं आ सकते हैं। इस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो दोस्तों ये देखिए टैक्स स्लैब आपने बताया था मैंने, न्यू टैक्स स्लैब और ओल्ड टैक्स स्लैब। न्यू के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे up to five lakh rupees, यहाँ पे नील, यहाँ पे नील, पाँच से साढ़े सात, यहाँ पे दोस्तों ढाई से पाँच का एक और इसमें था, वहाँ पे पाँच परसेंट है, यहाँ पे ढाई से पाँच, पाँच परसेंट लगेगा, फिर दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस लगेगा, मतलब यहाँ पे पाँच पाँच परसेंट का फ़र्क है। और जो ओल्ड टैक्स स्लैब है आपका उसमें पाँच, बीस और तीस, सिर्फ तीन ही रूल हैं। तो ये आपको देख लेना है कि कौन से में आपको एप्लीकेबल होता है। रिटर्न भरते टाइम आप वहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं कि कौन सा टैक्स स्लैब आपके लिए बढ़िया है और उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में time for reopening, opening reassessment को, जैसे कि असेसमेंट किसी का हो चुका है उसको वापस से ओपन करना है तो उसका टाइम दोस्तों छः साल से घटा करके तीन साल कर दिया है, जहाँ पर कि किसी एसएससी की जो इनकम है वो पचास लाख रुपए तक है। यदि किसी व्यक्ति की पचास लाख से ज़्यादा की इनकम है और उसको रीओपन करना है तो वो दस साल तक रीओपन कर सकते हैं। इसके बाद में higher TDS for non ITR filer, एक सेक्शन है दोस्तों दो सौ छः ए बी और ए सी, इसको भी विस्तार से हमने डिस्कस किया हुआ है कि अगर आप अपनी रिटर्न नहीं भरते हैं और कुछ अगर आप स्पेसिफाइड रूल उसके अंदर फॉलो करते हैं तो आपका ज़्यादा रेट से टीडीएस कटेगा अगर आपने दो साल की पिछली रिटर्न नहीं भरी हुई है तो। इसके बाद में ई इनवॉइस इन gst, एक अप्रैल 2022 से आपको gst के अंदर ई इनवॉइस काटना पड़ेगा, मतलब उस इनवॉइस को आप कैंसिल नहीं कर सकेंगे, बहुत सारे रूल एप्लीकेबल हो जाएंगे, आपको नीट एंड क्लीन काम करना पड़ेगा। अगर आपकी टर्नओवर 20 करोड़ या उससे ज़्यादा है पिछले फाइनेंशियल ईयर्स की, तो एक चार बाईस से ई कॉमर्स में आपका जो ई इनवॉइस है मैंडेटरी हो जाएगा। कोई इनपुट अगर आपने ई इनवॉइस नहीं जारी किया सामने वाली पार्टी को तो उसको सामने वाले को इनपुट नहीं मिलेगा और आपके ऊपर भी काफ़ी सारी पेनल्टी लग सकती है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में TCS on foreign tour package, ये कई बार देखा जाता है कि जैसे हम यहाँ पे इंडियन लोग जो है बाहर घूमने जाते हैं, फॉरेन में कोई पैकेज लेते हैं और पचास हज़ार से ज़्यादा का पैकेज होता है दोस्तों, वो तो पाँच परसेंट टी सी एस वो आपसे है कलेक्ट करते हैं, ताकि आपने जो खर्चा किया है इसकी इन्फॉर्मेशन IncometaxDepartment को पहुँच जाए। लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में कई बार फॉरेन टूर आते हैं, हमारे विदेश से जो लोग आते हैं घूमने के लिए, यहाँ से किसी और कंट्री में जाते हैं तो वो एनआरआई होते हैं, उनके पास पैन नंबर नहीं होता है तो उनका हायर टीडीएस काटना पड़ता है बीस परसेंट के रेट से, और वो टीडीएस उनको क्लेम भी नहीं मिलता है। तो इसलिए जो एनआरआई है उनके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ रेजिडेंट के ऊपर ही टीसीएस है वो काटा जाएगा। इसके बाद में gst की इनवॉइस सीरीज, gst के बारे में बात करने हैं, अगर आप gst में रजिस्टर्ड हैं तो आपको क्या है इकतीस मार्च दो हज़ार जो आपका बाईस गया था उसके बाद बिल बुक जारी करेंगे, तो आप कोशिश करें कि आप नई सीरीज़ स्टार्ट कर दें। नई सीरीज़ स्टार्ट नहीं करनी आपको तो आपको क्या करना है दोस्तों, जो लास्ट आपका बिल ख़त्म हुआ था इकतीस मार्च वाला उसके बाद में ही कंटिन्यू में ही चलना है, आपको कोई गैप नहीं देना है। और मैक्सिमम सोलह नंबर का आपका जो है वो डिजिट आपका जो इनवॉइस का जो नंबर हो सकता है वो काफ़ी तरह के उसके अंदर कॉम्बिनेशन आप हैं बना सकते हैं। इसके बाद में टैक्स ऑन क्रिप्टो करेंसी, जैसे आपको पिछले बजट में, इस बजट में देखा था कि जो क्रिप्टो करेंसी जो होती है उसके ऊपर पहले कोई रूल रेगुलेशन नहीं था, सब अपने अपने हिसाब से चल रहे थे। अब आपको क्रिप्टो करेंसी के ऊपर भी gst का जो है वो तो देना ही है, वो तो अलग है, लेकिन income tax भी देना पड़ेगा। उसमें फ्लैट थर्टी परसेंट प्लस में जो सेस लगता है, डिजिटल करेंसी किसी भी तरह की आ गई है। और इसके अलावा जो क्रिप्टो का लॉस है दोस्तों, वो क्रिप्टो के ही प्रॉफिट से भी एडजस्ट नहीं होगा। आपको टैक्स तो देना ही देना है इनकम पर, और लॉस का कोई भी यहाँ पे ट्रीटमेंट इन्होंने नहीं दिया गया है। तो इस तरह से ये जो सारे के सारे रूल है वो एप्लीकेबल आपके ऊपर हो जाएंगे।
तो आशा करते हैं दोस्तों ये सारे चेंजेस जो कि 1 अप्रैल 2022 से एप्लीकेबल होने वाले हैं उन सभी के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, आपको जो है डाउट्स वह आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड हो, income tax से रिलेटेड हो, gst से रिलेटेड हो, किसी भी तरह का कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं, हम आपकी समस्या का समाधान करने की कोशिश करते रहते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक नहीं किया तो। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।